गुरु भगवान के शुक्राने हैं। चौथा अध्याय गीता में भगवान कहते हैं, श्री भगवान बोले, मैंने इस अविनाशी योग को सूर्य से कहा था। सूर्य ने अपने पुत्र वैवस्वत मनु से कहा और मनु ने अपने पुत्र राजा इक्ष्वाकु से कहा। भगवान कह रहे हैं, देखो ये योग, मैं भगवान का हूँ, भगवान मेरे हैं, ये आसान भाषा में। इसी को और एडवांस करते जाइए तो योग की परिभाषाएं उसी तरह बदलती जाती हैं। समझने की भाषा में मैं भगवान का हूँ, भगवान मेरे हैं, ये योग है। तो इस अविनाशी योग को सूर्य से कहा था, सूर्यदेव से। सूर्यदेव राजा जो थे उन्होंने अपने पुत्र वैवस्वत मनु से कहा और मनु ने अपने पुत्र राजा इक्ष्वाकु से कहा। इस तरह करके राजाओं में ये ज्ञान प्रचलित रहा, चलता आया। हे परंतप अर्जुन, इस प्रकार परंपरा से प्राप्त दादा से पिता को, पिता से पुत्र को, यानी दादा से धीरे धीरे नाती पोते, फिर उनके बच्चे, फिर उनके बच्चे, फिर उनके बच्चे, तो ये ज्ञान, इस योग को राजर्षियों ने जाना, राजऋषियों ने इस ज्ञान को जाना, कहा, बताया राजाओं को, उनके पुत्रों को, राजकुमारों को। फिर उसके बाद यह योग बहुत काल से इस पृथ्वी लोक में लुप्त प्राय हो गया। ये जो मैंने योग बताया ये लुप्त हो गया, खो गया, लोग भूल गए, तरह तरह की बातें, कर्म कांड आ गया, वेदों का प्रचार हो गया, लोग वेद पढ़ने लगे, वेदवाणी में प्रीति रखने लगे, कर्म कांड करने लगे, इष्ट वस्तु की प्राप्ति के लिए यज्ञ हवन होम कराने लगे, दान पुण्य इत्यादि करने लगे अपने मन की इच्छा की पूर्ति के लिए। तो योग को भूल गए, भगवान से कैसे जुड़ें ये भूल गए, संसार से जुड़ गए। जबकि वेद का अभिप्राय धीरे धीरे करके संसार से उठा करके भगवान से जोड़ना था, वो संसार में ही गिर गए। वेदों का तात्पर्य ठीक से नहीं समझा। तू मेरा भक्त और प्रिय सखा है, इसलिए वही यह पुरातन योग आज मैं तुझसे कह रहा हूँ। भगवान कह रहे हैं कि तुम मेरे भक्त हो, प्रिय सखा हो। हम भगवान को क्या करके मानते हैं? एक सखा भाव होता है भक्ति में।
अर्जुन के मन में सखा भाव था। हम भी भगवान को अपना सखा मान सकते हैं। तुम मात पिता बंधु सखा, ऐसे बोला ना, श्लोक है। मात पिता, हे प्रभु, हे भगवान, आप मेरे माता पिता हैं, मेरे बड़े हैं, मेरे पूज्य हैं, मेरे सब कुछ हैं। एक। दूसरा, बंधु, आप मेरे भाई या और बंधुओं में जो आप मानना चाहें, जैसा आप मानना चाहें, आप मेरे वो हैं। सखा, आप मेरे मित्र हैं। मित्रों की बात मित्र जल्दी सुनते हैं, माँ बाप की बात बेटा उतनी जल्दी नहीं सुनता है जितने अपने मित्र की सुन लेता है। या बेटे की बात जो है माँ बाप ज़्यादा जल्दी नहीं सुनते हैं, हमारा मित्र हमारी बात जल्दी सुन लेता है। तो कौन बढ़िया रहा? बढ़िया तो माँ बाप ही हैं, लेकिन मित्र भी अच्छा है। तो भगवान कह रहे हैं मुझे अपना मित्र बना लो, माँ बाप बना लो, कुछ भी बना लो, या हम भक्त बन जाएं भगवान के। हे प्रभु हम आपके हैं, आप हमारे हैं, हम आपके भक्त हैं, आप हमारे प्रिय हैं, पूज्य हैं, प्रिय हैं। तो इसलिए वही पुरातन योग, वो जो प्राचीन योग है, आज मैं तुझसे कह रहा हूँ, क्योंकि यह बड़ा ही उत्तम रहस्य है। अब भगवान से अगर हम अपना संबंध बना लेंगे कोई भी, तो भगवान अंदर ही अंदर हमारे उस ज्ञान को, योग को डाल देंगे। तो ये योग जो है ये बड़ा ही उत्तम रहस्य है, अर्थात गुप्त रखने योग्य विषय है, इसको हर एक को मत कहना। देखिए थोड़ा सा ध्यान से सुन लीजिए एक बात। कभी-कभी कुछ लोग किसी अनजाने व्यक्ति से, जान पहचान वाले से मिलते हैं और सत्संग की बड़ाई करने लगते हैं, तो वो व्यक्ति मनी मन जल जाता है। ऊपर से तो आपकी हाँ में हाँ मिला देता है, लेकिन मनी मन जल जाता है। और कोई षड्यंत्र रचेगा, षड्यंत्र नहीं तो कुछ ऐसी बात करेगा, आपका सत्संग छूटे। कोई आक्षेप आरोप आपके सत्संग पे लगाना चाहेगा, कुछ ना कुछ हरकत करेगा। इसलिए कभी भी हम जहाँ जाते हैं अपने सत्संग की बातें रहस्य रखने की होती हैं, गुप्त रखने की होती हैं। अपने अंदर में हमारा जो भगवान से संबंध है वो प्रकट करने का नहीं होता। दुनिया ऐसी है जिन्होंने भी प्रकट करा, प्रकट नहीं भी करा, वो पता चल गया तो लोग उनके पीछे पड़ गए। आजकल तो स्वतंत्रता है अच्छी, नहीं तो जो पहले राजा वगैरह होते थे उस तरह के भगवान को न मानने वाले, तो पीछे पड़ जाया करते थे भक्तों के और बड़ा दुख देते थे, बड़ी तकलीफ देते थे।
तो हम लोग सब जो भक्ति कर रहे हैं, भगवान कह रहे हैं देखो ये गुप्त रखने योग्य है, इसको रहस्यमयी बना के अपने अंदर में रखो, इसको किसी से मत कहो, किसी को बात मत करो। कोई बात करता भी है तो टाल जाओ उसको, हाँ ठीक है ठीक है करके टाल जाओ, बस ख़त्म करो, दूसरी बात करने लगो। सत्संग की बातें मत करिए किसी से। लोग जलने लगते हैं, चिढ़ने लगते हैं, परेशान करने का सोचने लगते हैं। इसलिए भगवान ने यहाँ पर कहा है कि ये गुप्त रखने योग्य विषय है, इसको तुम हर एक से नहीं कहना। अर्जुन तुम मेरे भक्त हो, प्रिय सखा हो, इसलिए मैंने तुमसे कहा है। भगवान भी हर एक को नहीं कहते। शिशुपाल भगवान को गाली दे रहा था, वो उनका जानता ही नहीं था प्रताप के भगवान है। सुदर्शन चक्र छोड़ दिया, गला काट दिया, मर गया, फिर भी बहुत से राजा लोगों ने नहीं माना कि ये कुछ विशेष हैं। तो ऐसी दुनिया है उल्टी खोपड़ी की कि उनको ना तो ज्ञान की बात समझ में आती है ना भगवान की बात समझ में आती है। और ये आज नहीं, पहले नहीं, आगे नहीं, ये हमेशा से रहा है। इसलिए मत कहो किसी से कुछ भी, ये हमारे लिए है ज्ञान। इस बात को खूब समझ लीजिए, ये ज्ञान, ये भक्ति, ये हमारे लिए है, किसी और को सुनाने के लिए बिल्कुल नहीं है। कोई नहीं समझता, हाँ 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 करेंगे उस समय और अंदर अंदर चिढ़ जाएंगे। यहाँ अर्जुन के मन में एक प्रश्न उठा, आपका जन्म तो अभी का है और सूर्य का जन्म बहुत पुराना है, अर्थात कल्प के आदि में हो चुका था। चार युगों का जब प्रारंभ होता है, सतयुग का जब प्रारंभ होता है, उसके भी पहले जब पृथ्वी की रचना होती है और ब्रह्मा जी अपने पुत्रों का रचना करते हैं, तो ये मनु वगैरह आते हैं, मनु शतरूपा, इस तरह करके दुनिया स्टार्ट होती है। बोला सूर्य का जन्म तो तब का है, इतना पुराना, और आपका ज, आप तो अभी मेरे सामने खड़े हैं, तब मैं इस बात को कैसे समझूं कि आपने ही कल्प के आदि में सूर्य से यह योग कहा था? तो भगवान कहते हैं, हे परंतप अर्जुन, मेरे और तेरे बहुत से जन्म हो चुके हैं, उन सबको तू नहीं जानता, किंतु मैं जानता हूँ। ये तो भगवान है, तो वो सब जानते हैं। तो कह रहे हैं जब राजा सूर्यदेव थे तब भी मैं था, किसी भी रूप में था, तब मैंने उनको ये ज्ञान कहा था। तब से परंपरा से ज्ञान चलता आया, बाद में आकर ये लुप्त हो गया। अब मैं तेरे से फिर कह रहा हूँ।
मैं अजन्मा और अविनाशी रूप होते हुए भी तथा समस्त प्राणियों का ईश्वर होते हुए भी अपनी प्रकृति को अधीन करके अपनी योग माया से प्रकट होता हूँ। वैसे तो मैं निराकार हूँ, मैं अजन्मा और अविनाशी रूप, अविनाशी रूप जो कभी नष्ट नहीं होता, निराकार कभी नष्ट नहीं होता। साकार जो जन्मा है वो मरेगा, जो बना है वो बिगड़ेगा, खत्म हो जाएगा, लेकिन निराकार न बनता है न बिगड़ता है, अविनाशी स्वरूप कहते हैं। तो मैं वो हूँ तथा समस्त प्राणियों का ईश्वर होते हुए भी, समस्त प्राणियों का ईश्वर हूँ, भगवान हूँ, अपनी प्रकृति को अधीन करके अपनी योग माया से प्रकट होता हूँ। अपनी प्रकृति को अधीन करके मैं जब आदेश करता हूँ कि समस्त सृष्टि की रचना हो तो रचना हो जाती है। फिर मैं योग माया से ढका हुआ प्रकट हो जाता हूँ, सबके सामने नहीं आता मैं, सबको नहीं पता चलता मैं भगवान हूँ। सब तो मुझे ऐसे ही करके देखते हैं जैसा उनका भाव होता है। कुछ ग्वाल वाले वहाँ वृंदावन में भगवान को अपनी तरह का देखते होंगे, ये हमारे जैसे ही बालक है। हे भारत, भारत का संधि विच्छेद करें तो भारत होता है ज्ञान में रत, भा कहते हैं ज्ञान को और रत यानी लगा हुआ, तो जो ज्ञान में लगा हुआ है, तो हे अर्जुन तू तो ज्ञान में लगा हुआ है, तो मेरी बात को समझ। जब जब धर्म की हानि और अधर्म की वृद्धि होती है तब तब ही मैं अपने रूप को रचता हूँ, अर्थात साकार रूप से लोगों के सम्मुख प्रकट होता हूँ। जब जब धर्म की हानि होती है, आसुरी संपदा वाले बढ़ जाते हैं, दैवी संपदा वालों को तंग करते हैं, भजन नहीं करने देते लोगों को, अधर्म की वृद्धि होती है, अन्याय होता है, अत्याचार होता है, राजा लोग भ्रष्ट हो जाते हैं, समाज को तंग करते हैं, टैक्स पर टैक्स लगा देते हैं। तब तब भगवान ने कहा जब भी भक्तों को या प्रजा को परेशानी होती है तब तब मैं अपने रूप को रचता हूँ, किसी भी रूप में आता हूँ। ये तो 24 अवतार माने गए हैं, 24 अवतार जो माने गए हैं ये तो अपनी जगह हैं। बाकी हर युग में भगवान का, बल्कि ये कहना चाहिए, कह सकते हैं हर 100 साल में कोई ना कोई रूप भगवान का प्रकट होता रहता है, या जितने भी कुछ टाइम पीरियड भगवान ने जो समझते होंगे तो उसमें भगवान का अवतार किसी एक रूप में हो जाता है। जैसे 500 साल पहले महाप्रभु चैतन्य का डायरेक्ट अवतार बताते हैं भगवान कृष्ण का, जैसा कहते हैं।
तो जब जब धर्म की हानि होती है, अधर्म की वृद्धि होती है, तब तब भगवान कह रहे हैं मैं अपने रूप को रचता हूँ, अर्थात साकार रूप से लोगों के सम्मुख प्रकट होता हूँ। साधु पुरुषों का उद्धार करने के लिए, पाप कर्म करने वालों का विनाश करने के लिए और धर्म की अच्छी तरह स्थापना करने के लिए मैं युग युग में प्रकट हुआ करता हूँ। साधु पुरुषों का उद्धार करने के लिए, जो भक्त हैं, जो मेरे में लगे हुए हैं, अच्छे लोग हैं, उनको सताया जाता है, तो उनका उद्धार करने के लिए मैं प्रकट होता हूँ। उनका हित करने के लिए, उनको उबारने के लिए, उनको मुक्त करने के लिए मैं प्रकट होता हूँ। और पाप कर्म करने वालों का विनाश, विनाश करके भी मैं उनका उद्धार करता हूँ। क्योंकि जब भी भगवान के द्वारा कोई कार्य होगा तो वो मंगलमय ही होगा। भगवान का हर विधान मंगलमय है। तो जब उनके द्वारा अगर पाप करने वालों का विनाश भी होगा तो उनका उद्धार ही होगा। इसको व्यवहारिक कैसे समझें? कोई आदमी पाप कर रहा है, उसके पाप बनते जा रहे हैं, जन्मों जन्म भोगेगा। हमने उसको पाप करने से रोक दिया, कैसे भी, किसी भी व्यक्ति ने, किसी एक ने उसको पाप करने से रोक दिया, तो उसका अच्छा किया कि बुरा किया? अच्छा किया। तो यही भगवान कह रहे हैं कि जो पाप कर्म करने वाले हैं उनका मैं उद्धार कैसे करता हूँ? उनका मैं विनाश कर देता हूँ, ख़त्म कर देता हूँ, तो उनके सारे पाप बनने बंद हो जाते हैं, स्टॉप लग जाता है। और क्योंकि मेरे द्वारा किया गया ये कार्य, तो उनका उद्धार हो जाता है, अर्थात वो नरक में नहीं जाते, उनका कुछ अच्छा ही हो जाता है। इस तरह मैं युग युग में प्रकट हुआ करता हूँ, समय समय पर प्रकट होता हूँ। आजकल जो समय चल रहा है ये भी एक युग है। भगवान देखेंगे अत्याचार ज़्यादा हो रहा है, साधु पुरुषों को सताया जा रहा है और दुष्ट लोग बढ़ गए हैं, तो भगवान अवतार ले लेंगे, किसी भी रूप में आ जाएंगे। हे अर्जुन, मेरे जन्म और कर्म दिव्य अर्थात निर्मल और अलौकिक हैं। इस प्रकार जो मनुष्य तत्व से जान लेता है वह शरीर को त्याग कर फिर जन्म को प्राप्त नहीं होता, किंतु मुझे ही प्राप्त होता है। भगवान कह रहे हैं मेरे जन्म और कर्म दिव्य अर्थात निर्मल अलौकिक हैं। मेरे जो भी कर्म हैं वो एक तो उनमें मल नहीं होता, राग द्वेष नहीं होता। सबसे बड़ा मल है कर्मों में राग द्वेष, मैल, गंदगी, राग और द्वेष। भगवान को किसी से राग नहीं होता, किसी से द्वेष नहीं होता, उनके सब कर्म निर्मल होते हैं। उनके जन्म और कर्म दिव्य कैसे होते हैं? जन्म दिव्य हम भगवान का जानते ही हैं कैसे हुआ।
कारागार में, और उसके बाद सब बेड़ियाँ खुल गईं, सब दरवाजे खुल गए, जहाँ उनको पहुँचना था पहुँच गए। उसके बाद बड़े होकर के उन्होंने कंस को मारा और सारी जो लीलाएं की उनके सारे कर्म दिव्य हैं, कोई आदमी कर नहीं सकता। कालिया नाग पे साढ़े पाँच घंटा उन्होंने नृत्य करा, कोई आदमी पास नहीं जा सकता था उसके, वो तो सौ फन थे उसके, एक फन फुंकार मारता, जहर फेंकता था, आदमी मर जाता था। वहाँ का सारा पानी उस जगह का जहरीला था, जिस जगह वो रहता था, जो पानी पीता था मर जाता था, वहाँ कोई जा ही नहीं सकता था। भगवान ने जा कर के साढ़े पाँच घंटा उसके फनों पर नृत्य किया, उसको मारा, मतलब कुचला। फिर जब उसकी पत्नियों ने और उसने बहुत प्रार्थना करी, तब कहा कि ठीक है तुम यहाँ से चले जाओ, यहाँ नहीं रहो, छोड़ दिया उसको। तो उनके तो कर्म दिव्य हैं, आम आदमी कर नहीं सकता ऐसे काम जो जो उन्होंने करे। एक राजा शाल्व था, उसके पास यूएफओ प्लेन्स थे। यूएफओ जानते हैं? Unidentified objects. अभी उधर दिखता था उसका जो उड़न तस्तरी होती थी, जो आज साइंस कल्पना करती है उड़न तस्तरियाँ होती हैं, दूसरे प्लेनेट से आती हैं, पता नहीं कौन लोग आते हैं अजीब तरह के, एक आध पिक्चरें भी आई हैं उसके ऊपर, आपने देखी होंगी। वो बौना सा एक आता है उतरता है, वो ऋतिक रोशन के वहाँ पे कोई मिल गया। तो ये एलियंस, ये कल्पना रही है साइंस की, हो सकता है होते हों, पता नहीं। भगवान ने तो गीता में कहा है अनेकों सृष्टियां हैं, तो किसी और सृष्टि से कोई आ जाता होगा, हमारी तरह नहीं होता, कुछ डिफरेंट होता है, वो अलग तरह का होता है, एलियन कहते हैं उसको, तो वो आ जाते होंगे। शाल्व जो था उसके पास वैसा ही प्लेन था जो कल्पना करती है साइंस, उड़न तस्तरी होती है उनके पास। अब वो यहाँ दिखे, वहाँ से गायब हो जाए, उधर आ जाए। ये युद्ध हुआ है बहुत जोर का जब ये भगवान द्वारका में थे। ये दसवें स्कंद के अंतिम अध्यायों में आता है, उत्तरार्ध में। तो ऐसा वो राजा था, उसके पास ऐसी शक्तियाँ थीं कि अपने प्लेन को गायब कर देता था, कहीं और प्रकट कर देता था, और गायब हुए प्लेन में से प्रहार करता था। तो भगवान कृष्ण की बहुत सारी सेना जख्मी हो जाती थी, बहुत सारे लोग मर जाते थे। तो भगवान को बड़ा आश्चर्य हुआ, बड़ा अजीब सा लगा, कैसे करें। खैर, उन्होंने अपनी योग माया का आह्वान किया और एक ऐसा शस्त्र छोड़ा कि उसका प्लेन धराशायी होकर गिर गया और वो फिर निकल आया उसमें से बाहर, वो नहीं मरा। जो साइंस कल्पना करती है, जो पिक्चरों में बच्चे देखना पसंद करते हैं ना, श्रीमद् भागवत में वो सब है फिक्शन, साइंस फिक्शन मूवीज।
खैर, फिर भगवान ने उसका नाश कर दिया था। तो भगवान ने कहा, पाप कर्म करने वालों का विनाश करने के लिए और धर्म की अच्छी तरह स्थापना करने के लिए मैं युग युग में प्रकट होता हूँ। मेरे जन्म और कर्म दिव्य अर्थात निर्मल और अलौकिक हैं। इस प्रकार जो मनुष्य तत्व से मुझे जान लेता है, तत्व से जान लेना क्या है? भगवान सर्वशक्तिमान है, सच्चिदानंद घन, परमात्मा अज अविनाशी, उत्पन्न और विनाश से परे हैं, अज हैं, अनंत हैं, अनादि हैं, अविनाशी हैं, कोई उनको मार नहीं सकता। और सर्वभूतों के परम गति तथा परम आश्रय हैं। सब भूत उन्हीं से उत्पन्न होते हैं, उन्हीं में समा जाते हैं और वे ही परम आश्रय हैं। वे केवल धर्म को स्थापन करने के लिए और संसार का उद्धार करने के लिए अपनी योग माया से सगुण रूप होकर प्रकट होते हैं। बोलिए सच्चिदानंद भगवान की जय। इसलिए परमेश्वर के समान सुहृद, प्रेमी, पतित पावन दूसरा कोई नहीं है। पतितों का उद्धार करने वाले दूसरा कोई नहीं है। ऐसा समझकर जो पुरुष परमेश्वर का अनन्य प्रेम से चिंतन करता हुआ आसक्ति रहित संसार में बरतता है, वही उनको तत्व से जानता है। तो जो जानता है कि भगवान कैसे हैं, ऐसा जानकर अनन्य प्रेम से लगातार चिंतन करता हुआ संसार में आसक्ति रहित रहता है, उसका सारा प्रेम भगवान से होता है। वो उनके तत्व को जानने वाला भगवान कहते हैं, वो शरीर को त्याग कर फिर जन्म को प्राप्त नहीं होता, किंतु मुझे ही प्राप्त होता है, भगवान से मिलकर एक हो जाता है। पहले भी जिनके राग, भय और क्रोध सर्वथा नष्ट हो गए थे और जो मुझ में अनन्य प्रेम पूर्वक स्थित रहते थे, ऐसे मेरे आश्रित रहने वाले बहुत से भक्त उपयुक्त ज्ञान रूप तप से पवित्र होकर मेरे स्वरूप को प्राप्त हो चुके हैं। अब ये श्लोक की व्याख्या देखनी पड़ेगी। पहले भी जिनके राग, भय और क्रोध सर्वथा नष्ट हो गए थे। एक तो बता दिया कि भगवान के गुणों को जानता है, भगवान कैसे हैं, सुहृद हैं, प्रेमी हैं, पतित पावन हैं, ऐसा दूसरा कोई भी नहीं है। धर्म का स्थापन करने के लिए, संसार का उद्धार करने के लिए वो अपनी योग माया से सगुण रूप होकर प्रकट होते हैं। उन परमेश्वर के समान कोई प्रेमी नहीं है। इतना प्रेम करते हैं वो सबसे। ईश्वर अंश जीव अविनाशी, चेतन अमल सहज सुख राशि, सब मम प्रिय सब मम उपजाए, सब मुझे प्रिय हैं, मेरे अपने हैं, सब जीव मेरे अपने हैं, सब मुझे प्रिय हैं, उनके समान प्रेम करने वाला दुनिया में कोई नहीं है। तो ऐसे निरंतर चिंतन करता है, साथ के साथ उसके राग भय और क्रोध नष्ट हो गए हैं। गीता को समझना समझाना बड़ा मुश्किल काम होता है। कुछ लोगों के लिए बोरिंग सब्जेक्ट होता है, समझना मुश्किल पड़ता है, पर जैसा गुरु ने समझाया है अपनी छोटी बुद्धि से प्रयास रहता है कि ठीक ठीक बात को कह पाएँ। वीत राग भय क्रोधा, जिसके राग भय और क्रोध नष्ट हो गए हैं। राग कैसे होता है बता रहे हैं। परमात्मा से विमुख होने पर नाशवान पदार्थों में राग हो जाता है। हमने जन्म लिया, हम धीरे धीरे बड़े हुए, हमारे माता पिता ने कहा देखो ये ये चीज़ है, ये ये चीज़ है, हम तुम्हारी मम्मी, हम तुम्हारे पापा, ये तुम्हारा घर, ये और परिवार, ये तुम्हारी चीज़। अब स्कूल जाओगे, स्कूल जाओगे टॉफ़ी लो, जेब में रखो, किसी को मत दिखाना, चुपचाप खा लेना। टिफ़िन, टिफ़िन को छुपा करके तुम खाना, किसी को मत देना। सिखाते चले गए माँ बाप, उनकी गलती नहीं थी, उन्होंने ऐसा ही सीखा था। माँ बाप को हम गलत नहीं बता रहे, ये ट्रेनिंग है दुनिया की। तो स्वार्थ के लिए जीना, स्वार्थपूर्ण जीवन हमारा बना दिया गया। अब हुआ क्या, हम संसार में फंस गए, हमारा राग हो गया। राग से फिर प्राप्त में जो मिला हुआ है उसमें तो हमारी ममता हो जाती है, मेरापन हो जाता है, आसक्ति हो जाती है, और अप्राप्त की कामना उत्पन्न होती है। संसार में ये मिले वो मिले, 200 गाड़ियां हैं, क्या तृप्ति आ गई हमको? आ जाएगी? एक से तो आई नहीं, दो से आई नहीं, तीन से आई नहीं, 200 गाड़ियां हो गई, हमारी तृप्ति आ जाएगी? नहीं आएगी, और चाहिए। 365 हो गई, रोज एक गाड़ी में घूमे। ये कुछ उदाहरण मैं आपको सत्य घटना से बता रहा हूँ। 365 गाड़ियाँ, ये भी सत्य घटना है। तृप्ति आ गई? नहीं, नहीं आती। राग बढ़ता जाता है। कैसे बढ़ता जा रहा है? परमात्मा से विमुख होने से। बात करने से क्या होता है? बात तो कोई कुछ भी कर सकता है, हम भी कुछ भी बोले तो क्या हम संत हो गए? अगर हम कुछ भी बोलने लगे हैं, मतलब बड़ी बड़ी बातें करने लगे हैं ज्ञान की, तो क्या हम संत हो गए? अच्छा, हम बहुत बड़ी बातें समझदारी की करने लगे तो क्या हम कोई बहुत समझदार आदमी हो गए? बात करने से क्या होता है? बात तो कोई भी कर सकता है। अंदर में हमारे क्या है? हम अंदर में झांकें, अपने अंदर को स्वच्छ और निर्मल बनाएं। यही सब श्लोक में व्याख्या चल रही है।
भक्त कैसा होता है? भगवान निर्मल हैं, भक्त भी निर्मल होता है, उसके मन में मल नहीं होता। मल क्या है? सबसे बड़ा मल है राग और द्वेष। कहीं तो फंस जाना और किसी से द्वेष कर लेना, ये तो मेरे वाले हैं राग, और ये दूसरे हैं द्वेष। मन को जांच के देखिएगा, राग द्वेष का चिंतन चलता है। जो नहीं मिला है उसकी कामना उत्पन्न होती है। संसार के बारे में हमने सुना, संसार को हम ज़्यादा जानते हैं, भगवान को जानते नहीं, तो कामना उत्पन्न होती है, इच्छा उत्पन्न होती है और चाहिए। राग वाले प्रिय पदार्थों की प्राप्ति होने पर, अच्छा राग वाली चीज़ें मिल जाएं तो तृप्ति आ जाती है, नहीं आती, और की कामना बढ़ जाती है। मच वांट्स मोर, हमारे गुरु बहुत कहते हैं इस बात को, मच वांट्स मोर, जिसके पास बहुत है उसको और चाहिए। क्या हो जाता है? लोभ बढ़ जाता है। काम क्रोध लोभ मोह अहंकारी पांच विकार हैं, लोभ बढ़ जाता है। तो पहले क्या हुआ? चीज़ें मिली, राग हो गया। जो चीज़ें नहीं मिली उनके प्रति कामना हो गई, काम मिल गई, लोभ बढ़ गया। अच्छा, उनकी प्राप्ति में कोई बाधा पहुंचा दे, कोई चीज़ मिलने वाली हो, कोई बीच में आ जाए और नहीं मिले हमें, तो क्या होता है? क्रोध। तो काम, क्रोध, लोभ, ये तीनों भाई बंधु हैं। और बाधा पहुंचाने वाले व्यक्ति पे अपना वश न चलता हो, कोई ऐसा आदमी हो जो हम कुछ कर नहीं सकते, तो ऐसे में भय होता है, डर लगता है, कहीं ये हमारा कुछ बिगाड़ ना दे। इस प्रकार नाशवान पदार्थों के राग से भय, क्रोध, लोभ, ममता, आसक्ति, कामना आदि सभी दोष उत्पन्न हो जाते हैं। देखिए, संसार के प्रति राग होने से हमारे अंदर में कामनाएं आ जाती हैं, आसक्ति हो जाती है, मोह ममता उत्पन्न हो जाती है, लोभ बढ़ जाता है, क्रोध आता है, कुछ कर नहीं सकते तो भय होता है। ये सारे विकार आ जाते हैं, सभी दोषों की उत्पत्ति हो जाती है। राग के मिटने पर ये सभी दोष मिट जाते हैं। अगर राग मिट जाए हमारा, संसार से मन हट करके भगवान की तरफ हो जाए, फिर वही बात है, ये बाहर की बात नहीं है, ये अंदर की बात है। बाहर कुछ नहीं करना है। भगवान ने संसार छोड़कर ऐसा आदर्श नहीं दिखाया, भगवान ने सन्यास नहीं लिया।
कोई भी अवतार ने ऐसा करके नहीं दिखाया। एक आध हैं दुर्वासा ऋषि या परशुराम अवतार वगैरह, कुछ एक आध हैं इस तरह के, या वामन अवतार, वो भी उनको दिखाना था। बाकी ज़्यादातर जो अवतार हुए हैं वो गृहस्थ में ही हुए हैं। और बाद में भी भगवान के जितने रूप होते हैं ज़्यादातर गृहस्थ में ही होते हैं। पैदा तो सभी गृहस्थ में होते हैं, पैदा तो सभी गृहस्थ में होते हैं। तो ये अंदर की बात है, मन की बात है कि संसार से मन हट करके भगवान से प्रेम हो जाए, उससे क्या होगा, ये दोष मिट जाएंगे। और जो पदार्थ मिले हैं, अब बोलेंगे ये सारे पदार्थ जो मिले हैं, संसार मिला है चारों तरफ, इसका क्या करना चाहिए? बोला इसको अपना नहीं मान करके ये मानना चाहिए कि सेवा के लिए मिला है, इससे सेवा हो रही है सबकी, सबकी सेवा हो रही है। घर में सास ससुर हैं, भाई बंधु हैं, बच्चा बच्ची हैं, और भी कोई हैं, जहाँ हम जाते हैं, जहाँ मिलते हैं, सबकी सेवा हो रही है। इससे क्या होगा, राग मिट जाएगा, आसक्ति मिट जाएगी। गुरु भगवान के शुक्राने। इसको अभी आधा रह गया है और आगे का अगली बार ले लेंगे।